भारती वायू सेना का लडाकू विमान मिक-29 क्रैस हो गया है। घंटा पंजाब के होसियार पुर्चीले के पास हुई है। वायू सेना के एक अधिकारी ने बताए कि पाइलेट विमान से सुरच्छित बाहर निकलने में काम्याब रहा। प्लेन क्रैस होने के बाद आस-पास के गाउवालों ने आकर पाइलेट की मदद की और तब तक उसे अकेला नहीं छोड़ा जब तक रेस्क्यू टीम वहाँ नहीं पहुंचे। गाउवालों की मदद के लिए सोचल मीडिया पर उनकी खुब सराहना की जा रही है। गाउवालों की सराहना करते हुए मेजर जनरल ब्रजेश कुमार ने ट्विटर पर लिखा की पाइलेट सुरच्छित है। जल्द ही अच्छे हो जाए। आपको बता दे की विमान में तकनीकी गड़बडी के कारण यहास्सा हुआ है। मामले की जाज करने के आदेश दे दिये गए। Bureau Report प्रभात वार्ता